हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका channel share Bazaar with Ayush. And friends, इस वीडियो में बात करने वाले हैं Latentview analytics के आईपीओ के बारे में। एंड जैसा आप सबको पता है कि कल Latentview की Listing है, तो किस प्रकार से देखिए कल लिस्ट होता हुआ देखने को मिलेगा ये आईपीओ। बिकॉज जो आज हुआ है बाजार के अंदर वो डेफिनेटली फ्रेंड्स एक बहुत बड़ा सेटबैक है, क्योंकि आज बाजार ने जिस प्रकार की गिरावट दिखाई है उसको आप seems to like market crash भी हो गया कह सकते हैं। बिकॉज जिस प्रकार से देखिए आज मार्केट गिरा है वो देखा नहीं जाता है, याद रखिएगा। एक दिन में निफ्टी का 400 पॉइंट गिरना, सेंसेक्स का मोर देन 1000 पॉइंट डाउन जाना, ये देखा नहीं जाता है, बट वो आज आपको होता हुआ देखने को मिल गया। तो इस वीडियो में यही बात करेंगे कि कल कितने पे लिस्ट होगा, क्या कल कितना प्रॉफिट हो सकता है आपको एक लॉट के अंदर, वन लॉट में कितना प्रॉफिट होगा। एंड जो बहुत ज़्यादा कमेंट्स आ रहे हैं लोगों के कि क्या सर हमको कल यहाँ पे पेटीएम की तरह लॉस भी हो सकता है, तो आपके सारे क्वेश्चंस का इस वीडियो में आपको आंसर मिलेगा। वीडियो को पूरा आप ज़रूर देखिएगा। दोस्तों चैनल से पहली बार अगर आप जुड़े तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर आपको ये वीडियो बढ़िया लगे तो वीडियो को लाइक करके आप ज़रूर जाइएगा। तो सबसे पहले फ्रेंड्स बात कर लेते हैं कि आपके डीमैट में कब आएंगे शेयर्स, बिकॉज ये सबसे इंपॉर्टेंट है। क्योंकि देखिए काफ़ी लोगों के कमेंट आते हैं कि डीमैट में सर शेयर्स कब आएंगे। तो देखिए डीमैट की जो डेट है कि आपके अकाउंट में कब के आ जाने चाहिए थे शेयर, बट अगर अभी तक स्टॉक नहीं आए तो कोई चिंता मत करिए, कल सुबह से पहले ही आपके शेयर्स आपके डीमैट में शो हो जाएंगे अगर आपको अलॉटमेंट मिला है तो। एंड जो दूसरी बात रिफंड की, कि लोगों को अभी तक रिफंड नहीं मिल रहा है, तो देखिए जो मैंडेट है अगर वो एक्सपायर की जो डेट है वो जब जिस दिन एक्सपायर हो जाएगा वैसे आपका अमाउंट वापस आ जाएगा। लेकिन अगर अभी तक भी नहीं आया है, बिकॉज देखिए अमाउंट हमेशा अलॉटमेंट के सेकंड डे आ जाता है, तो आप जाके बैंक से कांटेक्ट कर सकते हैं, वो आपके मैंडेट को रिवोक कर देंगे, कैंसिल कर देंगे। तो ये सब बात बहुत ज़्यादा पूछी जाती है, इसलिए देखिए शुरुआत में कह रहा हूँ। तो अब सबसे बड़ा क्वेश्चन देखिए कल कितने पर लिस्ट होगा। तो देखिए जो आईपीओ का प्राइस बैंड है वो है वन नाइन्टी सेवन रुपीज़ का। बहुत लोग पूछते हैं कि सर हमको प्राइस बैंड वन नाइन्टी सेवन पे क्यों मिलेगा, दो दे रखे होते हैं ना। तो देखिए जब भी आईपीओ ओवर सब्सक्राइब होगा तो आपको जो शेयर मिलेगा वो वन नाइन्टी सेवन यानी जो अपर प्राइस बैंड होगा उसका ही मिलेगा। ये अपर प्राइस बैंड है, ये आप याद रखिएगा। एक रुपये की फेस वैल्यू है, यानी आगे कभी भी कंपनी स्प्लिट नहीं कर पाएगी अपने स्टॉक को। और जो टोटल शेयर्स आपको एक लॉट के अंदर मिलेंगे वो मिलेंगे टोटल 76। तो ये तो आपको इन्फॉर्मेशन पक्का क्लियर ही होगी। लेकिन अब सबसे बड़ा क्वेश्चन जो निकल के आता है कि कल कितना प्रॉफिट होगा और क्या कल पेटीएम की तरह ये लॉस दे सकता है। तो सबसे पहले देखिए पेटीएम की तरह बात कर लेते हैं कि क्या कल लॉस मिलेगा। तो देखिए लॉस के चांसेस तो बहुत कम है। अब आपको ये कह सकता हूँ कि 99% चांसेस तो प्रॉफिट के हैं कि आपको इतना प्रॉफिट हो जाए 99%, बट वो 1% का देखिए कोई भी यहाँ पे रिस्क नहीं ले सकता और 1% हो जाए तो कुछ बड़ी बात नहीं है। लेकिन देखिए मान के चलिए ये प्रोबेबली नॉट पॉसिबल है कि कल इसके अंदर आपको लॉस हो जाए, तो ये तो मैं डेफिनेटली आपको कह सकता हूँ। बट अगर कल बाजार फिर शुरुआत में एक बहुत बड़ी गिरावट दिखाता है तो देखिए थोड़ा बहुत इंपैक्ट ज़रूर पड़ सकता है। लेकिन मुझे लगता है कि ऐसा नहीं होने वाला है, बिकॉज जिस प्रकार की आज गिरावट आई है वो ठीक ठाक आ चुकी है और इससे ज़्यादा तो देखिए बाजार क्या ही गिरेंगे, ये आप सोच के चल सकते हैं।
तो अब बात करते हैं, देखिए कितना ग्रे मार्केट चल रहा है। प्राइस बैंड याद रखिएगा वन नाइन्टी सेवन रुपीज़ का है, तो इसके अकॉर्डिंग आपको सब कुछ बताऊंगा। तो देखिए जो ग्रे मार्केट चल रहा है अभी, तो फ्रेंड जो लेटेस्ट ग्रे मार्केट निकल के आई है छः बजे तक की, उसके अकॉर्डिंग आपको देखने को मिलेगा आपको थ्री हंड्रेड रुपीज़ मिलेंगे एक लॉट पे, यानी फ़ायदा तो बहुत बढ़िया है। तीन सौ रुपये देखिए आपको मिल रहे हैं एक लॉट के अंदर, जिसका मतलब आपको जो वन नाइन्टी सेवन रुपीज़ का आपका स्टॉक है वो लिस्ट होता हुआ देखने को मिलेगा करीबन तीन सौ रुपये ऊपर, यानी जो Listing होने वाली है वो फ्रेंड्स होने वाली है करीबन फोर नाइन्टी सेवन रुपीज़ के आसपास, यानी आपके दो सौ रुपये का शेयर अराउंड पाँच सौ रुपये के आसपास लिस्ट हो सकता है अगर ग्रे मार्केट को मान के चले तो। यानी Listing की जो दोस्तों strategy रहेगी, यानी फ्रेंड जो strategy रहेगी Listing की, लिस्ट होता हुआ देखने को मिलेगा आपको ये IPO अराउंड 497। अब देखिए 497 हमको रेंज लेके नहीं चलनी है, जो रेंज आपको लेके चलनी है वो लेके चलनी है करीबन चार सौ पचास रुपये से लगाकर साढ़े पाँच सौ रुपये, ये एक रेंज रहेगी कि इसके आसपास लिस्ट हो सकता है। अब देखिए जो साढ़े चार सौ रुपये ले रहा हूँ मैं सबसे लोवेस्ट ले रहा हूँ कि अगर कोई भी वर्स्ट सिनेरियो क्रिएट होता है तो ये फोर फिफ्टी रुपीज़ के आसपास आपको लिस्ट होता हुआ देखने को मिलेगा। एंड अगर देखिए बाजार थोड़ा बहुत भी कल मोमेंटम देता है, कोई थोड़ी बहुत भी तेज़ी दिखाता है, तो आप मान के चलिए जो कल Listing है वो आपको अराउंड फाइव हंड्रेड एंड फिफ्टी rupees के आसपास तक होती हुई देखने को मिल जाएगी। ये Listing के बोल रहा हूँ, ठीक है। अब सर्किट की बात क्या है, देखिए सर्किट कल सिर्फ पाँच परसेंट का ही रहेगा, ये आप याद रखिएगा, ठीक है। तो अब जो इंपॉर्टेंट चीज़ निकल के आती है कि देखिए आपको लिस्ट करीबन साढ़े चार सौ साढ़े पाँच सौ रुपये का होता हुआ देखने को मिलेगा। जो प्राइस बैंड है IPO का वो है वन नाइन्टी सेवन रुपीज़ का, ये आप सबको पता ही है कि वन नाइन्टी सेवन रुपीज़ का आपको एक शेयर मिल रहा है। यानी ओवरऑल अगर आप प्रॉफिट निकाल के देखेंगे तो वो साफ-साफ निकल के आता है कि तीन सौ रुपये आपको पर लॉट, माफ़ कीजिएगा पर share, three hundred rupees पर शेयर यहाँ पे कम से कम आपको प्रॉफिट होता हुआ देखने को मिलेगा। एंड वो डेफिनेटली फ्रेंड्स एक बहुत बढ़िया बात है। यानी अगर आप ओवरऑल प्रॉफिट का फिगर भी निकालने जाएंगे तो साफ-साफ आपको देखने को यही मिलेगा, वो साफ-साफ देखिए जो प्रॉफिट का फिगर निकल के आता है, जो प्रॉफिट का फिगर है वो निकल के आएगा, अगर क्लियरिटी बता दूं तो बाईस हज़ार आठ सौ रुपये, बाईस हज़ार आठ सौ रुपये का देखिए यहाँ पे आपको प्रॉफिट होता हुआ देखने को मिल सकता है। एंड याद रखिएगा फ्रेंड्स, इतना प्रॉफिट डेफिनेटली अपने आप में काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। बाईस आठ सौ के प्रॉफिट का देखिए साफ साफ एक ही मतलब है कि देखिए जो आपका पंद्रह हज़ार है वो तो आपको मिल ही रहा है, पंद्रह हज़ार प्लस पंद्रह हज़ार तीस हज़ार, लेकिन एक्स्ट्रा सेवन थाउजेंड यानी मोर देन आपको हंड्रेड परसेंट रिटर्न्स यहाँ पे साफ साफ दिख रहे हैं। और ये देखिए जो रिटर्न्स है वो अपने आप में अगर आप देखेंगे तो बहुत ज़्यादा बढ़िया है। अब देखिए जो मार्केट का सिनेरियो, एक बात आप समझिएगा जो इंपॉर्टेंट चीज़ है कि बाईस हज़ार आठ सौ रुपये का फ़ायदा है, लेकिन इस फ़ायदे को करना क्या है, because अभी क्या हो रहा है अगर आप देखेंगे नोटिस करेंगे तो जो I P Os है आज जिस तरह से देखिए मार्केट फॉल हुआ, वो सारे आईपीओ देखिए अब आपको गिरते हुए देखने को मिल रहे हैं। एक भी देखिए अगर आपको देखने को मिलेगा, आप प्रॉफिट में नहीं, मतलब ऊपर नहीं चल रहा है। आज सिगाची अगर आप देखिए, उसने रिकॉर्ड तोड़ देखिए आपको रिटर्न्स दिए, लेकिन कोई सेल आउट नहीं कर पाया। और जो भी आईपीओ देखिए यहाँ पे मोर देन हंड्रेड परसेंट के रिटर्न देता है, होता क्या है, जैसे ही देखिए वो खुलता है फिर पाँच परसेंट का अपर सर्किट लगा देता है, तो वहाँ पे बहुत सारे लोग ट्रैप हो जाते हैं। तो याद रखिएगा, आपके पास जब भी मौका हो तो आपको कम से कम पार्शियल, कम से कम आपको पार्शियल प्रॉफिट बुकिंग कर लेनी है, ताकि देखिए जो आपका प्रॉफिट है कम से कम वो सेव रहे। अदरवाइज देखिए मार्केट का कुछ कह नहीं सकते अभी किस प्रकार का मोमेंटम दिखाता है। बहुत ज़्यादा खबरें तो यही है कि यूरोप के अंदर अब काफ़ी लॉकडाउन्स की खबरें निकल के आ रही है, because Covid के केसेस वापस से वहाँ पे शार्प अप दिख रहे हैं। बहुत सारी कंट्रीज तो लॉकडाउन अनाउंस भी कर दिया है। तो देखिए बाजार का कोई कुछ कह नहीं सकता और बाजार में गिरावट कभी भी आ सकती है। तो याद रखिएगा पार्शियल प्रॉफिट बुकिंग सबसे इंपॉर्टेंट है। अगर आप देखिए प्रॉफिट बुकिंग नहीं करेंगे तो फिर वो बाजार आपके प्रॉफिट को लेके जाएगा बार बार और फिर आप कुछ कर नहीं सकते। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। प्रॉफिट बुक करना देखिए टाइम टू टाइम आना चाहिए आपको। अगर प्रॉफिट बुक करना टाइम टू टाइम नहीं आएगा तो डेफिनेटली देख, देखिए फ्रेंड्स दिक्कत में रहेंगे। तो डेफिनेटली वापस एक बार Listing strategy जान लीजिए कि कल जो आईपीओ है वो लिस्ट होता हुआ देखने को मिलेगा अराउंड 450 से 550 के बीच में, और आपको करीबन प्रॉफिट होने वाला है कल। अगर एग्जैक्ट फिगर बताऊं तो वो बाईस हज़ार आठ सौ है। प्रॉफिट का देखिए जो फिगर आप मान के चलिएगा वो होगा बाईस हज़ार रुपये से लगाकर करीबन तेईस हज़ार पाँच सौ रुपये तक का, मोस्टली चौबीस हज़ार रुपये का यहाँ तक का प्रॉफिट हो सकता है आपको पर लॉट। आपके जितने लॉट आए उसके हिसाब से प्रॉफिट निकाल लीजिएगा। बट क्या फ्रेश बाइंग करनी है वो लोग जिनके पास आईपीओ नहीं आए तो देखिए अभी बिल्कुल अवॉइड करिए, यहाँ पे अवॉइड करके चलना है फ्रेश बाइंग, because देखिए बाजार का मोमेंटम थोड़ा सा ख़राब है। उन स्टॉक्स को खरीदिए जो अभी गिरावट में आपको आ, मिल रहा है, वो अच्छा होगा। अभी कभी भी देखिए इतने मोमेंटम वाले स्टॉक्स को चेज नहीं करना है, because ये कभी भी देखिए लॉस दे के जा सकते हैं अगर आप फ्रेश बाइंग करते हैं। उनको नहीं कह रहा हूँ जिनके पास आईपीओ आया, डरा नहीं रहा हूँ आपको, लेकिन वो लोग को कह रहा हूँ जो फ्रेश बाइंग के बारे में सोच रहे हैं। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही था। होप सो वीडियो बढ़िया लगा होगा, अगर लगा तो लाइक कर देना, चैनल से नए जुड़े आप सब्सक्राइब कर देना। Thank you friends for watching this video.